तेईस अगस्त का दिन भारत के लिए ऐतिहासिक दिन है। isro के द्वारा निर्मित chandrayaan-3 अब चांद के साउथ पोल पर पहुंच चुका है, लेकिन क्या आप अंतरिक्ष में जाने वाले पहले और इकलौते भारतीय नागरिक राकेश शर्मा के बारे में जानते हैं? एस्ट्रोनॉट राकेश ने ही अंतरिक्ष में जाकर भारत की पूर्व प्रधानमंत्री से कहा था, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। राकेश शर्मा सोवियत इंटरकॉस्मॉस प्रोग्राम का हिस्सा थे। 3 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को इसी मिशन में उन्हें अंतरिक्ष के सफ़र के लिए चुना गया था। वो पहले भारतीय नागरिक थे जिन्हें स्पेस में जाने का मौका मिला था। उनके बाद अब तक कोई भी भारतीय स्पेस में नहीं गया है। कल्पना चावला और सुनीता विलियम्स भी स्पेस में गई थी, लेकिन वो इंडियन ओरिजिन थी, ना कि भारतीय नागरिक। social media में आज भी राकेश शर्मा को याद कर लिया जाता है। जब कोई अंतरिक्ष मिशन को अंजाम दिया जाता है तो न्यूज़ चैनलों में राकेश शर्मा का वो वीडियो ज़रूर दिखाया जाता है जब स्पेस जाने के बाद पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने उनसे पूछा था कि अंतरिक्ष से भारत कैसा दिखता है, तो राकेश शर्मा ने जवाब देते हुए कहा था, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। राकेश शर्मा के उस मिशन को उनतालीस साल बीत गए हैं और एआईएफ पायलट राकेश शर्मा की उम्र चौहत्तर साल हो गई है। दुर्भाग्य से उनकी चर्चा सिर्फ पुराने वीडियो से ही होती है। उन्हें आज को आज इज्जत और सम्मान मिलना चाहिए था, वो नहीं मिल रहा है। शायद देश ने उन्हें भुला दिया या खुद राकेश शर्मा लाइमलाइट से दूर रहना पसंद करते हैं। राकेश शर्मा का जन्म 13 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को पंजाब के पटियाला में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। उन्होंने ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद उन्नीस सौ छियासठ में नेशनल डिफेंस एकेडमी में बतौर एयरफोर्स प्लेब के पद में नौकरी शुरू कर दी थी और 1970 में एआईएफ पायलट बन गए थे। उन्नीस सौ चौरासी में प्रमोट होकर राकेश शर्मा 3 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को राकेश शर्मा अंतरिक्ष जाने वाले पहले और एक लौते भारतीय नागरिक बन गए थे। उन्होंने स्पेस में सात दिन तक अपने साथियों के साथ समय बिताया था। उनकी जिम्मेदारी बायोमेडिसिन और रिमोट सेंसिंग की थी। राकेश शर्मा स्पेस मिशन से लौटने के बाद एआईएफ की जिम्मेदारियों को दोबारा संभालने लगे थे। विंग कमांडर के पद से रिटायर होने के बाद उन्नीस सौ सत्तासी में उन्होंने एचएएल एक कंपनी ज्वाइन कर लिया था। एचएएल नासिक डिवीजन में चीफ टेस्ट पायलट के रूप में काम करने के बाद उन्नीस सौ बानवे में वे बेंगलोर एचएल में चीफ टेस्ट पायलट के रूप में काम करने लगे थे और 2001 में रिटायरमेंट में लिया था।
2001 के बाद राकेश शर्मा एकदम से गायब ही हो गए। रिटायरमेंट के बाद उन्होंने सादगी भरा जीवन व्यतीत करना शुरू कर दिया। वो अपनी पत्नी मधु के साथ तमिलनाडु के कुनूर में सेटल हो गए। राकेश शर्मा मीडिया और लाइमलाइट से दूर रहना पसंद करते हैं, लेकिन देश के लिए समय समय पर अपनी सेवाएं देते रहते हैं। वे isro के गगनयान में नेशनल एडवाइजरी काउंसिल का हिस्सा थे। राकेश शर्मा ने एआईएफ में रहते हुए इंडो पाक वार 1971 की जंग में हिस्सा लिया था। इसके लिए उन्हें अशोक चक्र से सम्मानित भी किया गया था और स्पेस मिशन से लौटने के बाद उन्हें hero of the Soviet Union से सम्मानित किया गया था। वाकई में राकेश शर्मा भारत के हीरो हैं। दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा।